Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, लास्ट ईयर तक जब सितंबर मंथ में मैं बच्चों के लिए 7MONTHSPLANFORNEET इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो अपलोड किया करती थी, तो मैं हमेशा स्टार्टिंग में कह दिया करती थी कि अगर आप में से कोई भी बच्चा है जिसे लग रहा है कि 6-7 महीने की प्रेपरेशन से NEET क्रैक नहीं हो सकता है, तो प्लीज़ इस वीडियो को मत देखिए, क्योंकि उससे आपका टाइम वेस्ट ही होगा। अगर आपने ऑलरेडी ठान लिया कि मुझे ड्रॉप ही करना है तो आप लोग ड्रॉपर्स प्लान बनाते हुए अपनी प्रेपरेशन कंटिन्यू करिए। लेकिन NEET2025 प्रेपरेशन के लिए ठीक 7 महीने बचे हुए हैं और आज इस 7 मंथ प्लानर वीडियो में मैं उन बच्चों से भी रिक्वेस्ट करूंगी कि वो सभी बच्चे जिन्हें लगता है कि 6-7 महीने की प्रेपरेशन से NEET क्रैक नहीं हो सकता है, वो बच्चे भी इस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में मैं आप लोगों को इतना शानदार स्ट्रेटेजिक प्लान बताऊंगी और बहुत इजी स्टेप के जरिए बताऊंगी कि किस तरीके से अगले 7 महीने के एफर्ट्स के जरिए आप लोग NEET2025 के थ्रू MBBS में एंटर करने का सपना पूरा कर सकते हैं। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी मेरे बच्चों की, जिस दौरान आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं बस उस टाइम पीरियड तक के लिए आप लोग थोड़ा ये पॉजिटिव माइंडसेट रखें कि 6-7 महीने की प्रेपरेशन से भी अगर मेहनत करी जाए तो हमारा NEET क्रैक हो सकता है। बस कुछ मिनट के लिए इस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ इस वीडियो को देखना। अगर आपको स्ट्रेटजी पसंद आए उसे इंप्लीमेंट करना और यकीन मानिए आप लोग अपनी प्रेपरेशन में इंप्रूवमेंट खुद ब खुद देखेंगे। सबसे पहले तो आप लोगों को सबसे ईजी स्टेप जो करना है वो ये है कि आप लोगों को अपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology तीनों की एनसीईआरटी बुक का इंडेक्स पेज सामने रखना है, या फिर अगर आप लोगों के पास तीनों सब्जेक्ट का सिलेबस अगर प्रिंट आउट कराया हुआ है वो सिलेबस को सामने रखिए। आप लोग अपने तीनों सब्जेक्ट्स के सिलेबस को 3 पार्ट्स में सेग्रीगेट कर दीजिए, जहां पर आप मेंशन करेंगे फिजिक्स के कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि आपने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं और आप लोगों को बहुत ज़्यादा ईजी लगते हैं, कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि आप लोगों ने कवर कर तो लिए हैं लेकिन अभी भी आप लोगों को उसमें डिफिकल्टी लग रही है, मॉडरेट लेवल के चैप्टर्स, और कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि आपके कंप्लीटली अनटच्ड है और आपको डिफिकल्ट भी लगते हैं, या फिर अगर आप लोगों ने पढ़ भी लिए हैं तो भी आपको लग रहा है कि अभी मुझे इसमें से कुछ भी नहीं आया है। उसी तरीके से केमिस्ट्री और Biology के लिए भी सिलेबस को सेग्रीगेट कर दीजिए 3 पार्ट्स में, इजी चैप्टर्स, मॉडरेट चैप्टर्स और डिफिकल्ट चैप्टर्स। आपका सबसे पहला टास्क यही होगा कि आप लोगों को 31 दिसंबर 2024 से पहले पहले तक आप लोगों के सारे इजी और मॉडरेट चैप्टर्स हो जाने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology तीनों सब्जेक्ट्स के, ताकि आप लोगों का साल 2025 जब स्टार्ट हो तो वो डिफिकल्ट चैप्टर्स की प्रेपरेशन के साथ स्टार्ट हो। जनवरी एंड फरवरी 2025 आप लोग डिफिकल्ट चैप्टर्स को प्रिपेयर करेंगे और मार्च और अप्रैल में आप लोग सारे सिलेबस का रिविजन करेंगे। 2 महीने सुपर सफिशिएंट रहेंगे आप लोगों के रिविजन के लिए। Step number 2, mastering your favourite subject. Physics, chemistry, botany, zoology, इन चारों सब्जेक्ट्स में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करिए जो कि आपको सबसे ज्यादा ईजी, इंटरेस्टिंग लगता है। सपोज मैं कह रही हूँ कि वो सब्जेक्ट है जूलॉजी। जूलॉजी सेक्शन के आप लोगों के जितने भी इजी, मॉडरेट, डिफिकल्ट चैप्टर्स हैं, सारे चैप्टर्स यानी कि जूलॉजी का सारा सिलेबस।
आप लोगों का बाय थर्टी फर्स्ट दिसंबर कंप्लीट हो जाना चाहिए। ध्यान रहेगा। सबसे पहले तो आप लोगों को क्या करना है, फिजिक्स केमिस्ट्री BIOLOGY के आप लोगों के इजी मॉडरेट चैप्टर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक कंप्लीट हो जाने चाहिए। लेकिन आपका जो फेवरेट सब्जेक्ट है आउट ऑफ दिस फोर सेक्शंस, उसका तो आप लोगों का पूरा पूरा सिलेबस बाय थर्टी फर्स्ट दिसंबर कंप्लीट हो जाना चाहिए। तीसरी चीज, छह सालों से मैं यूट्यूब वीडियोस के जरिए NEET guidance related videos upload कर रही हूँ, तो पिछले छह साल के एक्सपीरियंस के बेसिस पर मैं ये कहूँगी बच्चों के there are four pillars of NEET success. सबसे पहले जाता है सीरियसनेस। अगर आप लोगों का कैजुअल एटीट्यूड है, अगर आप लोग बहुत केयरफ्री होते हुए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तब आपका NEET क्लियर नहीं हो पाएगा। आप लोगों को अपनी पढ़ाई को लेकर सीरियस होना पड़ेगा और ना सिर्फ पढ़ाई को लेकर, अपनी हेल्थ को लेकर भी सीरियस होना पड़ेगा। दूसरा पिलर है तुम्हारा रिसोर्सेज। रिसोर्सेज में सबसे पहले आता है एनसीईआरटी। फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या BIOLOGY हो, हर एक सब्जेक्ट के लिए तुम्हें एनसीईआरटी पढ़नी ही पढ़नी है। फिजिक्स की एनसीईआरटी चाहे तुम सिर्फ एक दो बार रीड कर लेना, लेकिन BIOLOGY का तो पूरा प्रिपरेशन तुम्हारा एनसीईआरटी बेस्ड ही जाएगा। सेम गोज फॉर केमिस्ट्री। दूसरा स्ट्रॉन्गेस्ट रिसोर्स है तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। देखो, दो टाइप के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तुम्हें करने हैं। एक, जब तुम्हारा पूरा सिलेबस हो जाएगा तो तुम प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाओगे कि मैं NEET 2024 का पूरा पेपर सॉल्व कर रहा हूँ, फिर 2023 का पूरा पेपर सॉल्व कर रहा हूँ। और एक होगा कि जैसे जैसे तुम्हारा चैप्टर कंप्लीट होता चला जा रहा है या फिर एक चैप्टर से रिलेटेड टॉपिक्स कंप्लीट होते चले जा रहे हैं, तो तुम लोग चैप्टर वाइज या फिर टॉपिक वाइज पीवाईक्यूज कर रहे हो। NEET 2025 लेटेस्ट सिलेबस बेस्ड हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज पीवाईक्यूज करने के लिए बच्चों आप लोग ओसवाल बुक्स की NTA 37 years NEET UG chapter wise topic wise solve papers की बुक यूज कर सकते हैं बच्चों। ये बुक्स फिजिक्स केमिस्ट्री BIOLOGY तीनों सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है। इन बुक्स में आप लोगों को हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज NEET के प्रीवियस 37 ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे और हर एक क्वेश्चन का डिटेल एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड कराया हुआ है। ना सिर्फ टॉपिक वाइज आप लोगों को पीवाईक्यूज मिलेंगे, बल्कि टॉपिक वाइज आप लोगों को एनसीईआरटी बेस्ड नोट्स भी प्रोवाइड कराए हुए हैं। हर एक चैप्टर का क्विक रिविजन करने के लिए माइंड मैप भी प्रोवाइड कराया हुआ है और डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए यूनिट वाइज निमोनिक्स भी प्रोवाइड कराए हुए हैं। NEET 2024 का सॉल्व पेपर भी मिलेगा और NEET latest syllabus and latest paper pattern based दो सैंपल पेपर भी प्रोवाइड कराए हुए हैं बच्चों। हर चैप्टर की शुरुआत में तुम्हें ट्रेंड एनालिसिस भी दिया हुआ है कि पिछले सालों में उस पर्टिकुलर चैप्टर के कौन कौन से टॉपिक से तुम्हें NEET में क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो हर एक चैप्टर से जैसे ही तुम्हारे टॉपिक्स कंप्लीट होते चले जाते हैं, हर एक टॉपिक को एनालाइज करने के लिए कि मेरा कितना अच्छे से प्रिपेयर्ड है, उसके लिए आप लोगों को टॉपिक वाइज पीवाईक्यूज करने हैं, जिसके लिए आप लोग ओसवाल बुक्स यूज कर सकते हैं बच्चों। आजकल इन बुक्स पर बम्पर डिस्काउंट भी चल रहा है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड लिंक के जरिए इन बुक्स को परचेज करिए और टॉपिक वाइज क्वेश्चन सॉल्व करते हुए अपनी NEET की प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करिए। तो सबसे पहला रिसोर्स है एनसीईआरटी, दूसरा रिसोर्स है आपके पीवाईक्यूज जिसमें आता है chapter wise PYQs and full solve papers. तीसरा सबसे बड़ा रिसोर्स आता है रेफरेंस बुक, कोचिंग मॉड्यूल्स या फिर यूट्यूब वीडियोस। अगर रेफरेंस बुक से पढ़ रहे हो ठीक है, रेफरेंस बुक नहीं है कोचिंग मॉड्यूल से पढ़ो, कोचिंग मॉड्यूल्स रेफरेंस बुक्स दोनों नहीं है तो यूट्यूब वीडियोस के जरिए टॉपिक के डिटेल एक्सप्लेनेटरी वीडियोस देखो, उन वीडियोस को देखते हुए नोट्स बनाओ। हर एक टॉपिक की क्लैरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक इन डेप्थ नॉलेज नहीं होगी तब तक तुम एमसीक्यूज प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे। तो there are three main resources you need to focus on, NCERT, PYQs करने हैं, रेफरेंस बुक, यूट्यूब वीडियोस या फिर कोचिंग मॉड्यूल्स पर आप लोगों को ध्यान देना है। Third pillar of your NEET preparation, regular test. जब तक आप लोग टेस्ट नहीं दोगे आप लोगों को नहीं पता चलेगा कि वो पर्टिकुलर चैप्टर, वो पर्टिकुलर टॉपिक मेरा अच्छे से प्रिपेयर्ड है या फिर नहीं है। सपोज आज तुमने ब्रीदिंग एंड रेस्पिरेशन चैप्टर के पांच टॉपिक्स करे, उन पांच टॉपिक्स से रिलेटेड तुम लोग टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस कर रहे हो, तो उन ट्वेंटी क्वेश्चंस करते हुए तुम टाइमर लगाओ और देखो कि उन ट्वेंटी क्वेश्चंस को करने में मुझे कितना टाइम लगा, और देखो कि उन पर्टिकुलर क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस मेरे सही गए। चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट दो, यूनिट कंप्लीट होती है यूनिट वाइज मॉक टेस्ट दो। मॉक टेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लास्ट में फुल सिलेबस मॉक टेस्ट देने के भरोसे मत रहना, थोड़े थोड़े टाइम पीरियड पर तुम्हें मॉक टेस्ट देने हैं। और चौथा सबसे बड़ा पिलर है रेगुलर रिविजन। जैसे कि मैंने तुम्हें पुरानी वीडियोस में भी बताया है कि हर महीने में दो दिन तुम्हारे रिविजन डे होने चाहिए। जैसे कि अगर तुम अपनी प्रेपरेशन फर्स्ट अक्टूबर से स्टार्ट कर रहे हो, फर्स्ट से लेकर फोर्टीन अक्टूबर तक तुमने जो कुछ भी पढ़ा उसे तुम फिफ्टीन अक्टूबर को रिवाइज करोगे। फिर सिक्सटीन अक्टूबर से लेकर तीस अक्टूबर तक तुमने जो कुछ भी पढ़ा उसे तुम थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रिवाइज करोगे। हर महीने में दो दिन तुम्हारे सिर्फ और सिर्फ रिविजन डे जाने चाहिए, ताकि पुराने पढ़े हुए को रिवाइज करके तुम लोग कॉन्फिडेंस गेन कर सको कि पुराना पढ़ा हुआ मैं भूला नहीं हूँ, मुझे अभी भी याद है। तो four major pillars for your NEET success: seriousness, ना सिर्फ पढ़ाई को लेकर बल्कि अपनी हेल्थ को भी लेकर, रिसोर्सेज जिसमें आते हैं NCERT, PYQs, reference book, your coaching modules and YouTube videos, regular test and regular revision. देखो NEET की प्रेपरेशन के लिए बहुत सारे बच्चे सालों से प्रेपरेशन कर रहे हैं। अब तो बच्चों ने नाइन टेन से ही प्रेपरेशन शुरू कर दी है NEET क्लियर करने की, लेकिन अगर मैं थोड़ा एवरेज नंबर लेकर चलूँ तो पिछले दो साल से तो बच्चे प्रेपरेशन कर ही रहे हैं NEET की, है ना। और तुम्हें छः महीने में वही NEET क्रैक करना है जिसके लिए बच्चे दो साल से प्रेपरेशन कर रहे हैं। तो उन दो सालों में उन्होंने जिस लेवल की मेहनत करी होगी उस लेवल की मेहनत तुम्हें अगले छः सात महीने में करनी है। यानी कि तुम्हें कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर अपने एफर्ट्स को थोड़ा तो बढ़ाना पड़ेगा ना मेरे बच्चे। अगर अभी तक तुम ग्यारह बारह घंटे की नींद ले रहे थे तो उसे छः सात घंटे की नींद में थोड़ा कम करो। अगर अभी तक तुम बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट दोस्तों के साथ घूमने जा रहे थे, फ़ोन पर स्क्रॉलिंग करते रह रहे थे, दोस्तों से कॉल पर बात करते रह रहे थे, ये चीज़ तुम्हें अवॉइड करनी पड़ेगी। अगर तुम्हें लगता था कि यार आज मुझे मूड स्विंग्स हो रहा है, मुझे पढ़ने का मन नहीं है, या फिर आज आलस आ रहा है, मुझे पढ़ने का मन नहीं है, ये सारी चीज़ें छोड़नी पड़ेगी। अगर आपको कुछ ऐसा अचीव करना है जिसके लिए बच्चे सालों से मेहनत कर रहे थे और तुम्हारे पास सिर्फ कम वक्त है, तो तुम्हें उस लेवल की मेहनत इस कम वक्त में करके बतानी पड़ेगी, तभी जाकर तुम इन बच्चों को टक्कर दे पाओगे। तो you need to get out of your comfort zone. अगर इसी साल तुम्हें NEET क्रैक करना है और सिर्फ छः सात महीने की प्रेपरेशन से ही प्रूव करके बताना है खुद को। लास्ट चीज़ मैं बस इतना कहूँगी कि डेली प्लान बनाते हुए तैयारी करना। बच्चों प्लीज़ डेली अपना दिन शुरू करने से पहले अपने पास एक चार्ट रेडी रखना कि आज पूरे दिन भर में मैं क्या क्या करने वाला हूँ। अपना एडवांस में दिन को प्लान कर दो कि किस तरीके से जाने वाला है। मैं ये नहीं कहूँगी कि प्लान करने से तुम्हारा दिन एग्जैक्टली वैसे ही जाएगा, लेकिन उस दिन में जो जो डिस्ट्रैक्शंस होंगे या फिर जो जो गड़बड़ी होगी, जो तुमने प्लान किया था वो नहीं हो पाया, एटलीस्ट तुम्हें वो आईना तो दिखेगा कि जो मैंने प्लान किया था वो नहीं हो पा रहा है, क्या वो चीज़ें हैं जो कि मुझे एग्जैक्ट प्लान के अकॉर्डिंग नहीं जाने दे रही है, है ना, और कितना मैं प्लान के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ उसका एनालिसिस भी मिल जाएगा। तो always plan your day in advance. मेरी बात का यकीन मानो, अगर छः सात महीने अटेंटिव रहकर, डिसिप्लिन में रहकर, ऑर्गेनाइज रहकर तुमने NEET की प्रिपरेशन करी, सारे डिस्ट्रैक्शंस नेगेटिविटी को शट डाउन करके अगर तुमने तैयारी शुरू करी तो ये छः सात महीने भी सफिशिएंट है। बस सीरियसनेस चाहिए मेरे बच्चे और खुद पर भरोसा चाहिए कि मैं कर सकता हूँ। अब BIOLOGY के प्रिपरेशन को सुपर स्ट्रॉन्ग करने के लिए सबसे पहले BIOLOGY की जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन यूनिट बहुत स्ट्रॉन्ग कर लेना बच्चों। सिर्फ BIOLOGY नहीं, फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी जितने भी हाई वेटेज चैप्टर्स हैं उन्हें तो ज़रूर करना। दो चीज़ों पर ध्यान रखना, easy chapters and high weightage chapters, ठीक है। ईजी चैप्टर्स क्यों करने हैं? क्योंकि इन ईजी चैप्टर से क्वेश्चंस आएगा तो तुमसे बनेगा ही बनेगा, क्योंकि तुमने वो बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। या फिर अगर तुमने कोई इजी चैप्टर छोड़ दिया और उससे कोई क्वेश्चन आ गया तो तुम्हें हमेशा गिल्ट रह जाएगा कि ये चैप्टर मुझे आता था, मैं कर सकता था, फिर भी मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट करके नहीं आया। तो ईजी चैप्टर्स तो करने ही करने हैं और उसके साथ हाई वेटेज वाले चैप्टर्स तुम्हें ज़रूर करने हैं, जहाँ से तुम्हें पता है कि NEET में क्वेश्चंस आते ही आते हैं। वहीं BIOLOGY के लिए सबसे ज़्यादा हाई वेटेज चैप्टर जाता है तुम्हारा genetics and evolution. Genetics and evolution के हर एक टॉपिक की डिटेल्ड एक्सप्लेनेटरी वीडियो आप लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन नाम से प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएंगी। DNA fingerprinting, DNA replication, transcription, translation, lac operon, genetics and evolution के जितने भी टॉपिक्स हैं मैंने सबकी एक्सप्लेनेटरी वीडियोस अपलोड करी हुई है। अगर अभी तक तुम्हारी ये यूनिट स्ट्रॉन्ग नहीं हुई है तो प्लीज़ इस यूनिट को स्ट्रॉन्ग करिए। अगर ये पूरी यूनिट स्ट्रॉन्ग हो गई है तो इस यूनिट की मैंने शॉर्ट्स वीडियो भी अपलोड करी हुई है। पूरी यूनिट के टोटल 89 शॉर्ट्स अपलोड करे हुए हैं, जहां पर पूरी यूनिट में जितने भी टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स को 50-50 सेकंड्स के शॉर्ट्स के फॉर्म में एक्सप्लेन करवाया हुआ है। तो क्विक रिविजन करना है इस यूनिट का, तो आप लोग मेरी यूनिट जरूर चेक करिएगा और यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनकर आते हैं, तो मेक श्योर ये यूनिट तुम्हारी स्ट्रांगली प्रिपेयर है। दूसरी चीज़, BIOLOGY के हर एक चैप्टर, हर एक यूनिट और BIOLOGY के full syllabus mock test completely free of cost देने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE को जरूर ज्वाइन करिएगा। इस टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को हर एक चैप्टर की मिनिमम सेवन से एट पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी, सारी फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करो और जितना हो सके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो मेरे बच्चे। मेरे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में भी लगातार मैं तुम लोगों को NCERT based chapter wise questions practice करा रही हूँ, तो मेक श्योर यहाँ से भी तुम एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो। तुम्हारी BIOLOGY की जो भी यूनिट कंप्लीट होती है उस पर्टिकुलर यूनिट का क्विक रिविजन करने के लिए जो मैंने हर एक यूनिट की शॉर्ट्स की जो प्लेलिस्ट बनाई हुई है उसके जरिए पूरा यूनिट का क्विक रिविजन आप लोग कर सकते हैं। मेरा यूट्यूब पर एक और चैनल है BIOLOGYATEASESHORTS नाम से, इसके कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में भी मैं आप लोगों को लगातार एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस अपलोड कर रही हूँ, यहाँ से भी आप लोग क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। कभी-कभी यूट्यूब पर एंटरटेनमेंट के लिए आते हो तो मेरे इस चैनल के शॉर्ट्स में आप लोगों को एंटरटेनमेंट बेस्ड वीडियोस भी दिखेंगे, यहाँ से आप लोग अपना मूड फ्रेश भी कर सकते हो मेरे बच्चों।
सिर्फ पढ़ाई ही नहीं करनी है, पढ़ाई के साथ साथ छोटा छोटा ब्रेक तो बनता है, लेकिन ध्यान रखना कि 10 मिनट का ब्रेक 10 दिन का ब्रेक ना बन जाए, है ना। 6-7 महीने की प्रेपरेशन से भी तुम NEET क्रैक कर सकते हो, बस ज़रूरत है खुद पर भरोसे की, अटेंटिवनेस की, ऑर्गेनाइजेशन के साथ, डिसिप्लिन के साथ तैयारी करने की। अब इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे मेंशन करते जाओ, are you ready to crack NEET 2025? If yes तो मुझे बताओ ऐसा कौन सा स्टेप है जो इस वीडियो को देखने के बाद तुम लेने वाले हो जिसकी वजह से तुम्हें लगता है कि तुम्हारी NEET की प्रेपरेशन अब इंप्रूव होगी। अगर तुम्हें लग रहा है कि अभी तक मैं 12 घंटे सो रहा था लेकिन कल से मैं अब 8 घंटे सोऊंगा, तो मेंशन करो कि दी ये आदत मैं छोड़ रहा हूँ 12 घंटे सोने की, मैं 8 घंटे सोऊंगा और मुझे पता है कि इससे मेरी प्रेपरेशन इंप्रूव होगी। अगर अभी तक तुम अपना दिन एडवांस में प्लान नहीं कर रहे थे तो बोलो कि दी मैं कल से अपना दिन एडवांस में प्लान करूंगा। एक स्टेप बताओ जिसकी वजह से तुम कह सकते हो कि इस वीडियो को देखने के बाद मेरी NEET की प्रेपरेशन मैं इंप्रूव करूंगा। Mention that one step in the comment section of this video. इस साल NEET क्रैक किसी भी हाल में होकर रहेगा क्योंकि तुम चाहते हो, तुम्हें खुद पर भरोसा है और तुम स्ट्रैटेजिक प्लान फॉलो करते हुए NEET की तैयारी करोगे। Mention that one habit, that one step you are going to take जिसकी वजह से तुम्हारी NEET की प्रिपरेशन इंप्रूव हो जाएगी। Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming videos. Thank you.